सो हाय गाइस, कैसे हैं आप सब? आप देख रहे हैं हरम व्लॉग। आज मैं आपको अपनी वीडियो में ये बताऊंगी कि how to add thumbnails on your YouTube videos. Video को लास्ट तक देखिएगा। तो अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को Subscribe करना और videos को Like और Share करना मत भूलिएगा। तो चलें आए चलते हैं। तो सबसे पहले हमें YouTube ओपन करेंगे ऐप से। ये YouTube ओपन हो गई है। अब हम अपलोड करेंगे वीडियो। जो भी वीडियो आपने अपलोड करनी है अपलोड सेक्शन में जाके अपलोड वीडियो करेंगे, सिलेक्ट करेंगे। ये देखें, ये वीडियो मैंने अपलोड कर रही हूँ। नेक्स्ट करेंगे। उसके बाद नीचे विजिबिलिटी का ऑप्शन आ रहा है, उसको क्लिक करेंगे और वीडियो को प्राइवेट कर देंगे। प्राइवेट क्लिक करने के बाद पीछे बैक करेंगे और नेक्स्ट कर देंगे। ऊपर राइट हैंड साइड पे नेक्स्ट का ऑप्शन आया है, उसको क्लिक किया है मैंने और नीचे अपलोड वीडियो कर दी है। वीडियो अपलोड करने के बाद नेक्स्ट हमें प्ले स्टोर पर जाके वाई टी स्टूडियो को सर्च करना है। वाई टी स्टूडियो से ही आप जाके अपना thumbnail अपलोड कर सकते हैं। Y T studio app search करेंगे। ये देखें, मेरा पहले से ही इंस्टॉल हुआ हुआ है, इसलिए मुझे यहाँ पे सिर्फ अपडेट का ऑप्शन शो हो रहा है। तो डायरेक्टली मैं जाके अपना Y T studio app open करूँगी। ये देखें, तो यहाँ मेरा Y T studio app open हो गया है। ये नीचे videos ऑप्शन आ रही हैं। कंटेंट में ये पहली वीडियो मेरी, इसके three dots right hand corner side पे आपको नज़र आ रहे होंगे। ये देखें, इसको ओपन करना है और यहाँ एडिट वीडियो में जाना है। एडिट वीडियो ओपन करने के बाद ये लेफ़्ट कॉर्नर साइड पे आपको ऊपर एडिट का ऑप्शन नज़र आ रहा होगा, इसको क्लिक करें और नीचे कस्टम thumbnail पे सिलेक्ट करें। कस्टम thumbnail सेलेक्ट करने के बाद अगर आपके मोबाइल पे ये ऑप्शन आ रहा है कि to add custom thumbnails verify your account on YouTube on your computer, तो इसके लिए पहले आपको अपना अकाउंट वेरीफाई करना होगा। इसकी भी वीडियो मैं पहले अपलोड कर चुकी हूँ कि how to verify your YouTube channel और अकाउंट। तो इसकी मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में शो कर दूंगी, आप सिंपली जाके मेरी डिस्क्रिप्शन से वो लिंक उठा के उसको वेरीफाई कर सकते हैं। तो अभी मैं अकाउंट वेरीफाई है इसलिए मुझे ये शो नहीं हो रहा, मैंने सिर्फ आपको दिखाने के लिए ये पिक्चर डाली है। सो अकाउंट वेरीफाई करने के बाद कस्टम thumbnail पे क्लिक करें। जो भी thumbnail आपने पहले से एडिट करके बनाया हुआ है वो यहाँ पे शो हो जाएगा आपको, वो सिलेक्ट करें और उसके बाद ऊपर डन कर दें।
उसके बाद नेक्स्ट स्टेप ये है कि जो विजिबिलिटी पे आपने प्राइवेट किया था, अब उसको पब्लिक करके अपलोड कर दें वीडियो को और उसके बाद ऊपर सेव कर दें। सो गाइज़, इस तरह से आपका thumbnail अपलोड हो जाएगा सिर्फ तीन मिनट में, बहुत ही इजी वे में। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो लाइक और Subscribe करना मत भूलिएगा।